हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारों की कैसे आप अपने Infinix Note 40X Android mobile phone में आप अपने mobile phone के auto brightness की problem का आप solve कैसे कर सकते हैं आज के इस वीडियो में आपको डीटेल में जान करीते हैं वाला हूं तो चलिए आप वीडियो का में स्टार्ट कर लेते हैं देखें दूस्तों कभी भी अगर आपके mobile phone की जो brightness है वो आटमाटिक लो जाती है ना बार बार तो इसके solution के लिए सबसे पहले mobile phone का setting का page उपन करना है ठीक है setting के इस page में आप नीचे आएंगे तो आपको यह option मिलता है display and brightness का इससे आपको tap करना है अब दिखें इसके अंदर आपको यह option मिलता है adaptive brightness इस option को tap करना है ठीक है इसमें आपको नीचे की side apps का यह option tap करना है यहाँ पर सबसुपर आपको system app लिखा है इससे tap करना है अब इस वाले page में आप नीचे आएंगे तो आपको यह option मिलता है android system इससे tap करना है इसके अंदर आपको नीचे storage का यह वाला option टाप करना है storage ठीक है अब यहाँ पर clear catch का यह option टाप करना है तो आपको catch के समनला data zero हो जाता है अगला का हम यह करना है कि internet को चालू करगे mobile phone का setting page ओपन करना है इसमें आपको नीचे की side system पे tap करना है अब इसके अंदर आपको system update पे tap करना है यहाँ पर आपको online update पे tap करना है तो आपको जो आना है इस वाले page पे कोई भी update का button या download install अगर यहाँ पे लिखा हो दिखाई देता है तो इस आपको tap करेंगे phone का software update करना है अब दीख है अगला काम हम यह करना है कि आपको अपने mobile phone को reset करना है देखे अंब मेरे बताय हुए पिछले process को कोई भी काम नहीं करते है तब आपको phone को reset करना है अदरौई नहीं करना है phone को reset करने के लिए phone का setting page open करिए सबसे सबसे नीचे की साइड आपको यह system का option टाप करना है अब यहाँ पर आपको यह research option टाप करना है अब इसके अगले page में erase all data factory research पर आप टाप करेंगे तो इससे आपका phone research हो जाएगा और आपकी problem solve हो जाएगी लेकिन phone को research करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है पहली बात ही ध्यान रखने है आपके mobile phone का जो data उसका backup ले लिए अपने phone में और दूसरी बात ही ध्यान रखने है आपके phone की gmail id और उसका password आपको पहले से note करके रख लेना है तो इसके बात phone को research करना है ठीकिना तो मेरे बतायों तरीकों से